मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी YouTube channel Aftab study classes में। आज की इस वीडियो में हम लोग UP TGT ART के पेपर को यहाँ पर सॉल्व करेंगे। यदि आप भी इस पेपर को सॉल्व करना चाहते हैं, अपनी तैयारी को चेक करना चाहते हैं, तो आप लोग इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। और यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आपके पेपर में आपको 125 प्रश्न मिलेंगे, ठीक है। तो 125 में से आप जितने भी यहाँ पर इतना स्कोर कर पाएँ वो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता दें। शुरुआत करते हैं हम लोग यहाँ पर प्रश्न नंबर एक से। भरहुत स्तूप की खुदाई किसने करवाई थी? Option A Dayaram Sahni, option B Rai Krishnadas, option C sir John Marshall और ऑप्शन डी है सर अलेक्जेंडर कनिंघम। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number D, sir Alexander Cunningham ने भरहुत स्तूप की खुदाई करवाई थी। भरहुत स्तूप कहाँ है? तो आप बताएंगे मध्य प्रदेश के सतना ज़िले में है, ठीक है। तो इतनी बात भी आपको पता होनी चाहिए। आगे देखते हैं इसके बाद अगला प्रश्न, एक दूसरे को पान का पत्ता देते राधा और कृष्ण को किसने चित्रित किया था? तो यहाँ पर आपको बताना है मंसोज, निहाल चंद, सहीबद्दीन और परखू। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा निहाल चंद, ठीक है। निहाल चंद ने चित्रित किया था एक पत, एक दूसरे को पान का पत्ता देते राधा और कृष्ण का चित्र बनाया था, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करें कि ये निहाल चंद जो हैं ये किस शैली के प्रसिद्ध चित्रकार हैं, तो आप बताएंगे ये हैं किशनगढ़ शैली के, किशनगढ़ शैली के ये चित्रकार हैं, ठीक है। इतनी बात आप सभी को पता होनी चाहिए। अब इसके बाद किशनगढ़ शैली में और भी कई चित्र हैं, जैसे आप समझिएगा नौका विहार, ठीक है। नौका विहार आपसे कहा जाए तो आप बताएंगे ये भी किशनगढ़ शैली का चित्र है। सांझी लीला, सांझी लीला ये भी किसका है? किशनगढ़ शैली का है सांझी लीला। प्रेम की नौका, प्रेम की नौका, ये भी किशनगढ़ शैली का चित्र है। रात्रि में गवैये, रात्रि में गवैये, तो इस प्रकार से आप लोग इन्हें भी याद कर लीजिएगा। नौका विहार, ये भी किशनगढ़ शैली का चित्र है। सांझी लीला भी है, प्रेम की नौका है, रात्रि में गवैये है, लाल बाजरा, ये सभी किशनगढ़ शैली की के चित्र हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, ठीक है। प्रश्न नंबर तीन है, यंत्र प्रमापी गोउज निम्नलिखित में से क्या है? गोउज के बारे में यहाँ पर बात की गई है, तो आप बताएंगे काष्ठ के उत्कीर्णन के लिए अर्धगोलाकार छैनी, ये है गोउज, ठीक है। इसके बाद आप लोग आगे देखिएगा, प्रश्न नंबर आपके लिए आ चुका है चार नंबर, शिला मुद्रण का आविष्कार किसने किया था? Option A John Aloys Senefelder ने, ऑप्शन बी जॉन कैक्सटन ने, ऑप्शन सी जॉन गुटनबर्ग ने, ऑप्शन डी कोसोलन ने। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा जॉन एलॉय सेनफेल्डर ने, ठीक है। और ये आविष्कार कब किया था? अठारहवीं शताब्दी के अंत में, ठीक है, अठारहवीं शताब्दी के अंत में आविष्कार किया था। इसके बाद आगे देखिएगा, प्रश्न नंबर पाँच आपके लिए आ चुका है, आपको यहाँ पर सुमेलित करना है, ठीक है। वीडियो की क्वालिटी को थोड़ा बढ़ा लीजिएगा, अब आपको यहाँ पर साफ दिखेगा, ठीक है। क्वालिटी बढ़ाइएगा, साफ दिखेगा। सूची एक को सूची दो से मिलान करना है और आपको यहाँ पर बताना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। आपको यहाँ पर रचनाएं दे रखी हैं और इन कवियों के नाम दे रखे हैं। रसराज, ये है मतिराम के, ठीक है। रसराज का संबंध मतिराम से है, एकाचार हो गया, मतलब यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए वाला बन रहा है। और देखिए रसमंजरी, रसमंजरी किसकी है? भानुदत्त की है। तिलक मंजरी धनपाल और रसिक प्रिया केशव दास। सबको याद करिएगा आप लोग, ठीक है, ना पता हो तो आप लोग याद भी कर लीजिएगा। रसराज मतिराम से संबंधित है, रसमंजरी भानुदत्त से संबंधित, तिलक मंजरी धनपाल से संबंधित और रसिक प्रिया केशव दास से संबंधित। आगे देखते हैं, प्रश्न नंबर आपके लिए आ चुका है छः नंबर। क्या कह रहा है? लेपिस लाजुली में कौन सा रंग बनता है? लेपिस लाजुली से कौन सा रंग बनता है? पीला, नीला, हरा, लाल। तो आप क्या बताएंगे? लेपिस लाजुली से नीला रंग बनता है, ठीक है। कहने का मतलब है कि लेपिस लाजुली जो है इसे हम लोग कहते हैं नीला, ठीक है, मतलब नीले रंग को ही कहते हैं, ठीक है। और ये बनता कैसे है? एक कीमती पत्थर जो होता है ना, मतलब बहुमूल्य पत्थर, उसको घिसकर बनाते हैं इसे, ठीक है।
अगर और बात की जाए कि पीला रंग जो होता है, ठीक है, पीला रंग, इसकी अगर बात की जाए तो इसे हम कहते हैं रामरज, ठीक है। आगे देखिएगा, निम्नलिखित में से प्रिंट मेकिंग के कलाकार कौन हैं? प्रिंट मेकिंग के कलाकार कौन हैं? जय झरोटिया, एस एन लाहरी, गुरफान किदवई, कंवल कृष्ण। आप बताएंगे, ठीक है, कंवल कृष्ण जो हैं ये प्रिंट मेकिंग कलाकार हैं, प्रिंट मेकिंग के कलाकार हैं, ठीक है। आठ नंबर देखिए, कलाकार सनतकार द्वारा ग्राफिक कला की किस नई तकनीक का तकनीक की खोज हुई? एचिंग, विस्कोसिटी, लुगदी छापा चित्र, काष्ठ उत्कीर्ण। यहाँ पर आप बताएंगे काष्ठ उत्कीर्ण, ठीक है। कलाकार सनतकार द्वारा ग्राफिक कला की काष्ठ उत्कीर्ण की खोज हुई, ठीक है, ठीक है। इसके बाद और आप लोग आगे देखिएगा, अगला यहाँ पर है प्रश्न नंबर नौ, किस चित्रकार व छापाकार ने वुडन्स श्रृंखला सृजित की? तो ये कौन है? सोमनाथ होर, सनतकार, चित्त प्रसाद, कृष्णा रेड्डी। तो यहाँ पर आप बताएंगे सोमनाथ होर, ठीक है। ये चित्रकार और छापाकार हैं, इन्होंने क्या किया, वुडन्स श्रृंखला सृजित की है, तो इनका नाम आप लोग यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद में आप लोग आगे देखिएगा, अगर और बात कर लें यहाँ पर कि सोमनाथ होर जो हैं इनके और चित्र कौन-कौन से हैं, तो इनके चित्र हैं सफ़ेद पर सफ़ेद श्रृंखला, याद कर लीजिएगा, सफ़ेद पर सफ़ेद श्रृंखला, ये इनका चित्र है, इसका नाम है। और अगर बात करें जख्म, तो जख्म भी है और मिथुन भी है, ठीक है, तो इन्हें भी याद करिएगा। सोमनाथ होर के चित्र हैं सफ़ेद पर सफ़ेद श्रृंखला, जख्म, मिथुन। आगे देखिए इसके बाद प्रश्न नंबर दस, फिरका पेंटिंग का संबंध किस चित्रण शैली से था? तो Bengal school, Awadh school, company school या मुगल स्कूल। कंपनी स्कूल आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिरका पेंटिंग का संबंध जो है कंपनी स्कूल का था। अगर बात करें कंपनी शैली के चित्र जो हैं ये किस आकार में बने होते हैं, तो कंपनी शैली के चित्र आठ गुणा सोलह इंच, ठीक है, इस आकार के आपके बने होते हैं, ठीक है। आगे देखिएगा इसके बाद अगला प्रश्न आपका है कि एक घन को सामने से अवलोकन करने पर उसके कितने आयाम या पार्श्व दिखाई देते हैं? यदि घन का एक किनारा कोर आपके ठीक सामने बीचों बीच हो या आपके दृष्टि स्तर से नीचे रखा हो। प्रश्न आपका ये है। देखिए घन कैसा होता है, जिसकी चारों भुजाएँ आपकी बराबर होती हैं, एक डिब्बे के आकार का होता है घन। इस तरीके से इसे हम कहते हैं, ये है घन। अब आपसे कहा क्या गया है, आपसे ये कहा गया है इसमें कि एक घन को सामने से अवलोकन करने पर उसके कितने आयाम दिखाई देते हैं, मतलब कितने पार्श्व दिखाई देते हैं। और यदि घन का एक किनारा आपके ठीक सामने बीचों बीच में हो तो आपके दृष्टि स्तर से नीचे रखा हो, आपको कितने आयाम मतलब पार्श्व दिखाई देंगे। तो आपको पता होना चाहिए कि घन जो होता है उसमें छः सतह होती हैं, छः होती हैं सतह, ठीक है। और आपसे कहा गया कि जब हम उसे सामने से अवलोकन करते हैं तो हमें कितने आयाम दिखाई देंगे, कितने पार्श्व दिखाई देंगे। तो ये आप देखिएगा, सामने से आपको एक तो ये दिखा जाएगा, ठीक है, एक ये दिख जाएगा सामने वाला पार्ट, एक ये दिख जाएगा और एक ये वाला पार्ट दिख जाएगा, ठीक है। तो कितने हुए, तीन। तो आप बताएँगे तीन, ठीक है। तो तीन यहाँ पर आपका बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिएगा इसके बाद, इनमें से कौन सा कलाकार अपने कलाकार के लिए लकड़ी को जलाता और काटता है? सुबोध गुप्ता, नलिनी मालिनी, जयराम पटेल, जय झारोटिया। यहाँ पर आप बताएँगे जयराम पटेल। ऑप्शन सी आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिएगा, हड़प्पा से प्राप्त पुरुष नर्तक धड़ किससे बना है? चूना पत्थर, बलुआ पत्थर, कांस्य, मृण शिल्प। यहाँ आप बताएँगे चूना पत्थर से बना है, ठीक है, चूना पत्थर से बना है। इसके बाद आगे देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी कला त्रिआयामी कला रूप है? चित्रकला, छापा चित्रकला, मूर्तिकला, संगीत कला। आप बताएँगे मूर्ति कला जो है ये त्रिआयामी कला रूप से है मूर्ति कला, ठीक है, मतलब मूर्ति कला जो है वो त्रिआयामी कला का रूप है। इसके बाद आगे देखेंगे हम लोग यहाँ पर, अच्छा, मूर्तिकला कहते किसे हैं, अगर यहाँ पर हम ये बात कर लें तो आप समझिएगा कि पत्थर होता है, चाहे पत्थर को ले लीजिए आप या पत्थर की जगह पर किसी भी धातु को ले लीजिएगा, ठीक है, पत्थर या धातु को लेने पर, और इनसे बनाएंगे मूर्तियाँ, छोटी मूर्तियाँ हैं, बड़ी मूर्तियाँ हैं, तो ये सब बनाएंगे पत्थर और धातु से, इसे ही हम लोग कहेंगे मूर्ति कला, ठीक है। आगे देखेंगे हम लोग यहाँ पर, इनमें से कौन सा कलाकार पॉल गॉगुइन ताहितियन कला से प्रेरित था, प्रेरित है या था? जेमिनी राय, अमृता शेरगिल, अजीत चक्रवर्ती, रामकुमार। आप बताएंगे अमृता शेरगिल, ठीक है, अमृता शेरगिल। और इसके बाद अगर हम बात करें कि अमृता जो शेरगिल हैं, इनके द्वारा लिखी गई पुस्तकें कौन-कौन सी हैं, तो इनकी पुस्तकों के नाम आप लोग याद कर लीजिएगा। इंडियन आर्ट टुडे, क्या नाम है? इंडियन आर्ट टुडे, ये इनकी पुस्तक है। और भी कई पुस्तकें हैं, और देख लीजिएगा आप एक आर्ट एंड एप्रिसिएशन, ठीक है, एप्रिसिएशन, ये इनकी पुस्तकें हैं। इंडियन आर्ट टुडे है, आर्ट एंड एप्रिसिएशन। आगे देखिएगा, क्या प्रश्न आपका है कि बंगाल शैली के प्रमुख चित्रकार कौन थे? राजा रवि वर्मा, अमृता शेरगिल, नंदलाल बोस, एम एफ हुसैन। बंगाल शैली की बात की गई है तो आप क्या बताएंगे? नंदलाल बोस, ठीक है, बंगाल शैली के प्रमुख चित्रकार नंदलाल बोस, ठीक है। और अगर हम बात की जाए कि नंदलाल बोस जो हैं ये किनके शिष्य हैं, ठीक है, तो ये जो हैं अवनींद्र नाथ के शिष्य हैं, ठीक है, अवनींद्र नाथ के शिष्य हैं नंदलाल बोस। इसके बाद आप लोग आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आपका ये है कि सही कालानुक्रम का चयन करें। सत्रह में आप देखिएगा, तो ये आपको दे रखे हैं यहाँ पर जैन धर्म से संबंधित दे रखे हैं यहाँ पर है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर करना क्या है, आपको यहाँ पर एक साइड से लगाना है, बिल्कुल काल के अनुसार इनको व्यवस्थित करना है। तो देखिएगा आप लोग यहाँ पर किस तरीके से इसे व्यवस्थित करेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देखिएगा, ऋषभ देव जो है, ऋषभनाथ यहाँ पर लिखा हुआ है नाम जो, ये जैन धर्म के पहले तीर्थंकर थे, ठीक है। और अजीतनाथ जो हैं ये दूसरे तीर्थंकर हैं, पार्श्वनाथ तेईसवें और महावीर स्वामी चौबीसवें। तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर पहला वाला जो है यही करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर अठारह पर हम लोग आ चुके हैं। पूर्णतया एकाश्म शैल से उत्कीर्ण मंदिर का उदाहरण बताइए जो एकाश्म शैल से बना हुआ है। गुप्तकालीन मंदिर भीतरगांव, कैलाश मंदिर एलोरा, लिंगराज मंदिर उड़ीसा, सूर्य मंदिर कोणार्क। देखिए एक बात आप लोग यहाँ पर याद कर लीजिएगा, ये जो पॉइंट चारों रखे हैं, चारों पॉइंट जो हैं कि कौन सा मंदिर किस जगह पर है, ये तो सही है, लेकिन आपको बताना है एकाश्म शैल से पूर्णता जो है कौन सा निर्मित है। तो ये आपका है कैलाश मंदिर एलोरा वाला, ठीक है, कैलाश मंदिर एलोरा। और ये मंदिर जो है ये शिल्प शैली का उदाहरण है, ठीक है, आप लोग इसे याद रखेंगे। शिल्प शैली के बारे में अगर बात की जाए तो आप बताएंगे कैलाश मंदिर एलोरा, ठीक है, आप लोग यहाँ तक बात को समझ चुके हैं, ठीक है। आगे देखिएगा, कलाकार एफ एन सूजा का पूरा नाम बताइए। फ्रांसिस न्यूटन सूजा। क्या बताएंगे? Francis Newton Souza. Okay, clear हो गया यहाँ तक आपका, ठीक है। अगला है, खजुराहो के अधिकांश मंदिरों का निर्माण किस राजवंश ने करवाया था? खजुराहो कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के अंतर्गत है खजुराहो, ठीक है। और इसके निर्माण की बात की गई चंदेल, पल्लव, चालुक्य, गंगा। चंदेल शासकों ने जो है खजुराहो के अधिकांश मंदिरों का निर्माण करवाया था, ठीक है। आगे देखिए, समकालीन आधुनिक भारतीय छापा कलाकार अनुपम सूद द्वारा बनाए गए छाया चित्र का शीर्षक बताइए। आदिम और हव्वा, दीवारों से सरोकार, पुरुष और प्रकृति, एक गुलाब का जन्म। दीवारों से सरोकार, ठीक है, ये छाया चित्र जो है ये अनुपम सूद के द्वारा बनाया गया था, ठीक है, दीवारों से सरोकार। यहाँ तक क्लियर है आप सभी को, ठीक है।
अगला है कलाकार पीवी जानकी राम इनमें से किस चीज़ से काम करते थे? कलम से, कागज़ की लुगदी से, उभारदार से या टेराकोटा से? यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा उभारदार से काम करते थे, ठीक है। मतलब जो पीवी जानकी राम हैं ये उभारदार माध्यम से काम करते थे। ओके, यहाँ तक आप सभी को क्लियर हो गया है, ठीक है। इसके बाद आगे देखेंगे, हिक्की गजट को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? Bengal gazette, British gazette, India gazette, Calcutta gazette. इसे हम लोग कहते हैं बंगाल गजट, ठीक है, बंगाल गजट। अगला है अजंता की चित्रकला किस चित्रकला का उदाहरण है? म्यूरल, फ्रेस्को, तैल या ग्राफिक? म्यूरल कला का उदाहरण है, ठीक है। अजंता की चित्रकला जो है ये म्यूरल चित्रकला का उदाहरण है। और अगर हम बात करें कि भारत में भित्ति चित्रण की परंपरा जो है स्टार्टिंग अजंता से ही हुई थी। मतलब भारत में अगर बात करेंगे भित्ति चित्रकला के, तो भित्ति चित्रकला की बात करें अगर हम, तो स्टार्टिंग की अगर बात कर ली जाए तो आरंभ कब हुई थी? अजंता की कला से ही इसकी स्टार्टिंग हो गई थी। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है प्लानोग्राफी निम्नलिखित में से किस छपाई प्रक्रिया से संबंधित है? Serigraphy, intaglio, letter press, rotograver. तो आप बताएंगे सेरीग्राफी। प्लानोग्राफी जो है ये किस छपाई प्रक्रिया से संबंधित है? तो ये संबंधित है सेरीग्राफी से, ठीक है। और ये जो है प्लानोग्राफी जो है ये किस मतलब किस चीज़ की विधि है? तो ये मुद्रण की विधि है, ठीक है, मुद्रण की एक विधि है। ओके, इसके बाद आगे देखिएगा, मोहनजोदड़ो से प्राप्त प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प मातृ देवी ये किस चीज़ से बनी हुई थी, सामग्री से बनी थी? लकड़ी से, पत्थर से, धातु से या मृण मूर्ति से? ये बनी थी मृण मूर्ति से। मातृदेवी की जो मूर्ति है ये बनी हुई थी मृण मूर्ति। कहने का मतलब है, इसका मतलब होता है मिट्टी।
ठीक है, इसका मतलब क्या होता है? मिट्टी। तो आप समझ सकते हैं कि मातृ देवी की जो मूर्ति थी ये मिट्टी से बनी हुई थी। ठीक है, और मोहनजोदड़ो से और क्या-क्या प्राप्त हुआ है? तो दुशाला ओढ़े योगी ये भी प्राप्त हुआ है। क्या बताया हमने? दुशाला ओढ़े योगी, दुशाला ओढ़े योगी। और इसके साथ साथ में पशुपतिनाथ की मूर्ति जो है ये मतलब वहाँ पर जो आपके सिक्के वगैरह प्राप्त हुए हैं ना वहाँ पर, या हम बात करें जिससे वहाँ पर कोई भी चीज़ है उसमें सील लगती थी ना, मतलब मोहर लगती थी, तो जो मोहर लगती थी तो उसमें क्या था, उसमें पशुपतिनाथ की मूर्ति वगैरह बनती थी, गेंडा भैंसा, ठीक है, ये सभी उसमें बना करते थे। अगर हम बात करें कांसे की नर्तकी की मूर्ति की बात करें तो कांसे की नर्तकी की मूर्ति जो है ये भी मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई। कांसे की नर्तकी की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई? मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई। चलिए आगे बढ़ते हैं। कलात्मक चलचित्र गजगामिनी, इसके रचयिता कौन है? सतीश गुजराल, नलिनी मलानी, एम एफ हुसैन, विवान सुंदरम। तो गजगामिनी के रचयिता आपसे पूछा गया, आप बताएंगे एम एफ हुसैन। ठीक है, ये थे रचयिता। आगे देखिएगा, अशोक के पोते दशरथ ने इनमें से किस गुफा का निर्माण करवाया था? अशोक का पोता का नाम क्या था? दशरथ। और इन्होंने किस गुफा का निर्माण करवाया? बादामी, गोपिका, सीतामढ़ी या लोमस ऋषि? तो आप बताएंगे गोपिका। गुफा का नाम क्या है? गोपिका। गुफा का निर्माण करवाया था किसने? अशोक के पोते दशरथ ने। इसके बाद अगर हम पूछें तो गो ये गोपिका गुफा है कहाँ? तो आप बताएंगे नागार्जुन पहाड़ी पर। कहाँ पर है? नागार्जुन पहाड़ी है, इसी पहाड़ी पर है। ठीक है, आगे देखिएगा आप लोग यहाँ पर। इसके बाद हम लोग आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपका यहाँ पर है। प्रश्न नंबर देखिएगा आप लोग यहाँ पर उनतीस नंबर है, विख्यात कला इतिहासकार और कला समीक्षक आनंद केटिंस कुमार स्वामी को डैश चित्रों का प्रवर्तक अध्येता विद्वान माना जाता है। तो कौन से चित्रों का विद्वान मानते हैं? बंगाल, राजस्थानी, दक्षिणी या अजंता? तो आप बताएंगे राजस्थानी चित्रों का। ठीक है, तो जो आपके विख्यात कला इतिहासकार और कला समीक्षक हैं आनंद केटिंस कुमार स्वामी, इन्हें राजस्थानी चित्रों का प्रवर्तक अध्येता मतलब विद्वान जो है माना जाता है।
आगे देखेंगे हम लोग इसके बाद, वराह किसका अवतार है? शिव, बुद्ध, तीर्थंकर या विष्णु का? तो वराह जो है ये विष्णु का अवतार है, वराह। आगे देखिएगा, इनमें से कौन सा कलाकार ओरिगामी शैली में चित्रकारी के लिए प्रख्यात है? ओरिगामी शैली में ज्योति भट्ट, विमल बनर्जी, तैयब मेहता, जय झरोटिया। विमल बनर्जी ये हैं ओरिगामी शैली में चित्रकारी के लिए प्रख्यात हैं ये, ठीक है, विमल बनर्जी। आगे देखिएगा आप लोग, यहाँ पर लिखा है मिनिमल कला से संबंधित कृति जो है वॉइस ऑफ फायर, ये किससे निर्मित है? Barnett Newman, Tony Smith, Kazimir Malevich, Jim Thompson. तो क्या कहा गया था, वॉइस ऑफ फायर किसने निर्मित की? तो ये निर्मित की गई है बारनेट न्यूमैन के द्वारा इसे निर्मित किया गया है। आगे देखिए, दशावतार मंदिर किस राजवंश ने बनवाया था? सातवाहन, गुप्त, पल्लव, चंदेल। ये गुप्त राजवंश के द्वारा बनवाया गया था दशावतार, ठीक है, मंदिर। दशावतार जो है ये है कहाँ पर? अगर बात कर ली जाए दशावतार मंदिर कहाँ पर है, तो ये यूपी में है, ठीक है, यूपी में है। और यूपी में भी कहाँ पर है? देवगढ़ में, देवगढ़ झांसी में, ठीक है। अब आप लोगों को क्लियर हो जाएगा यहाँ पर कि कहाँ पर स्थित है ये। आगे देखिएगा इसके बाद, शिव वामन मूर्ति इनमें से किस संग्रहालय में स्थित है? सारनाथ संग्रहालय उत्तर प्रदेश, मैनचेस्टर संग्रहालय नई दिल्ली, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली, पटना संग्रहालय बिहार। ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में स्थित है, ठीक है। शिव वामन मूर्ति जो है ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में स्थित है। ओके, इतना आप सभी को क्लियर हो गया होगा। इसके बाद अगर हम बात करें यहीं पर कि जो आपको मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई थी नर्तकी की मूर्ति, तो नर्तकी की मूर्ति की बात करें ये कहाँ पर है? ये भी यहीं पर है, ठीक है, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में स्थित है।
अब इसके बाद हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न पर, ठीक है। चित्रकार निसारुद्दीन किस शैली से संबंधित हैं? निसारुद्दीन जो हैं ये राजस्थानी, पहाड़ी, मुगल, जैन, तो ये आप बताएंगे राजस्थानी शैली से संबंधित हैं। क्या नाम इनका है? निसारुद्दीन, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पर देखेंगे, प्रश्न नंबर छत्तीस। प्रश्न है आपका यहाँ पर, कीर्ति स्तंभ कहाँ है? बीजापुर में, जयपुर में, ग्वालियर में या चित्तौड़गढ़ में? तो आप बताएंगे ऑप्शन डी करेक्ट है, ठीक है, चित्तौड़गढ़ में स्थित है। और ये कहाँ पर है? ये है आपका राजस्थान में है, ठीक है। और ये जो कीर्ति स्तंभ है ये जैन तीर्थंकर जो आपके थे आदिनाथ, उन्हें समर्पित है, ठीक है, आदिनाथ को समर्पित है ये कीर्ति स्तंभ। आगे देखिएगा, in search of vanished blood शीर्षक वीडियो आर्ट किसने निर्मित किया? शकुंतला, नलिनी मलानी, विवान सुंदरम, नवजोत अल्ताफ। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा नलिनी मलानी ने, ठीक है। In search of vanished blood जो है शीर्षक वीडियो आर्ट जो है ये नलिनी मलानी ने निर्मित किया। आगे हम लोग यहाँ पर और देखेंगे। अगला है कि सही को चुनिए, इनमें से आपको सही को चूज करना है। क्रोचे कला सत्य की अनुकृति है। रविन्द्रनाथ टैगोर मानव कला के द्वारा अपनी अभिव्यक्ति व्यक्त करता है, अभिव्यक्ति करता है। आर जी कॉलिंगवुड कला संवेग के सिद्धांत पर आधारित है। अगला है कि बैरोन ईली सुंदर अभिव्यक्ति है, प्रभाव की अभिव्यक्ति। सबके अनुसार यहाँ पर लिखे हुए हैं, ठीक है, कि किसने किसका कथन कौन सा है, कहने का तात्पर्य ये है। तो रविन्द्रनाथ वाला जो है ये लिखा है कि मानव कला के द्वारा अपनी अभिव्यक्ति करता है, ठीक है। तो ये आपका कथन जो है बिल्कुल सही है, ठीक है। अगर हम बात करें क्रोचे की, तो क्रोचे ने क्या कहा था? क्रोचे ने कहा था कला बाह्य प्रभाव की आंतरिक अभिव्यक्ति है, ये नहीं कहा था। क्या कहा था? कला बाह्य प्रभाव की आंतरिक अभिव्यक्ति है। और रविन्द्रनाथ टैगोर ने, इन्होंने तो लिखा हुआ है मानव कला के द्वारा अपनी अभिव्यक्ति करता है।
चलिए आगे देख लेते हैं। किस चित्रकार ने आधक बिंदु को लेकर चित्रण किया था? Tyeb Mehta, G R Santosh, M F Husain, S H Raza. इनमें से आपका हो जाएगा एस एच रजा जो हैं, इन्होंने आधक बिंदु को लेकर चित्रण किया था। ठीक है, आगे देखेंगे हम लोग इसके बाद में चालीस नंबर है, ज्यामितीय अमूर्तन कला के निमित्त किस कलाकार ने नियोप्लास्टिसिज्म का प्रयोग किया? Picasso, Mondrian, Raoul Dufy, Paul Cezanne. ठीक है, तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा मोंद्रियान। ये ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। रस सिद्धांत के प्रसिद्ध व्याख्याकार को पहचानिए, जो रस सिद्धांत के प्रसिद्ध व्याख्याकार हैं। आनंदवर्धन, नग्नजीत, वामन, अभिनव गुप्त। तो आप बताएंगे अभिनव गुप्त जो है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। ओके, यहाँ पर आप सभी लोग समझ गए होंगे। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न हम देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सचित्र ग्रंथ प्रारंभिक मुगल शैली का है? प्रारंभिक मुगल शैली का कौन सा चित्र है? शाहनामा ए फिरदौसी, दास्तान अमीर हमजा, गुलिस्तान शादी, रज़मनामा। तो आप बताएंगे प्रारंभिक की बात की गई तो आप बताएंगे दास्तान अमीर हमजा, ये प्रारंभिक मुगल शैली का चित्र है। ठीक है, इसके बाद आगे हम लोग और देखें तो आप देखेंगे प्रसिद्ध कुतुब मीनार कहाँ स्थित है? और आगरा, औरंगाबाद, अहमदाबाद, दिल्ली। तो आप बताएंगे दिल्ली में स्थित है। और कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। ठीक है, और इसकी बात की जाए इसे किसने पूर्ण करवाया था तो इल्तुतमिश ने इसे पूर्ण करवाया था। मध्य प्रदेश में विदिशा के समीप स्थित उदयगिरी गुफाएं किस काल से संबंधित हैं? मौर्य काल, वाकाटक काल, गुप्त काल, सातवाहन काल। आप कहेंगे गुप्त काल से संबंधित हैं। ठीक है, मध्य प्रदेश में विदिशा के समीप उदयगिरी गुफाएं जो हैं ये गुप्तकालीन गुफाएं हैं। आगे देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा इंस्टॉलेशन सुबोध गुप्ता द्वारा निर्मित किया गया? एनएफओ, बीएफओ, यूएफओ या जीएफओ? तो इसमें से आपका बीएफओ किया गया था, सुबोध गुप्ता द्वारा इंस्टॉलेशन किया गया था। ठीक है, बीएफओ का।
किस मुगल शहंशाह के काल समय अवधि में मुगल लघु चित्र शैली छिन्न भिन्न हो गई थी? मोहम्मद शाह रंगीले के समय, औरंगज़ेब के समय, बहादुर शाह ज़फ़र के समय, नवाब वज़ीर सफदर जंग के समय में। तो यहाँ पर आप बताएंगे औरंगज़ेब के समय में। किसके समय में? औरंगज़ेब। बात की जाए औरंगज़ेब को क्या कहा गया? कलाद्रोही, ठीक है, कि औरंगज़ेब कलाद्रोही शासक था, कलाद्रोही कहा गया है। इसके बाद आगे देखिएगा, इनमें से किस राजवंश ने जम्मू कश्मीर राज्य में मार्तंड सूर्य मंदिर का निर्माण करवाया? मौर्य, करकोट, शुंग या गुप्त? आप बताएंगे करकोट वंश ने, ठीक है, करकोट ने करवाया था। आगे देखिएगा, ध्वन्यालोक निम्नलिखित में से किसके द्वारा रचित है? हर्ष, आनंदवर्धन, भरत मुनि, नंदलाल बोस। तो बात की गई है ध्वन्यालोक की कि ये किसके द्वारा रचना की गई इसकी है? आनंदवर्धन के द्वारा इसकी रचना की गई है। किसने की है? आनंदवर्धन ने। और ये कौन है? ये ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक, ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक। बौद्ध वास्तुकला में चैत्य क्या है? तो बौद्ध वास्तुकला में चैत्य क्या है? प्रार्थना कक्ष होता है, उसे हम लोग कहते हैं चैत्य, ठीक है, चैत्य। और विहार किसे कहते हैं? एक शब्द होता है विहार। अगर विहार की बात की जाए तो भिक्षुओं का निवास स्थान या मतलब आराम करने की जगह, उसे हम लोग कहते हैं विहार। और चैत्य क्या होता है? प्रार्थना कक्ष। और विहार क्या होता है? आराम करने की जगह या भिक्षुओं का निवास स्थान। कंपनी चित्र शैली का विकास काल है, कौन सी शताब्दी है? तो उन्नीसवीं शताब्दी है, ठीक है, उन्नीसवीं शताब्दी। इनमें से कौन सा राजस्थानी लघु चित्र स्कूल शिकार के दृश्य की चित्रकारी के लिए प्रख्यात है? मतलब राजस्थानी की बात की गई है कि राजस्थानी कौन सा स्कूल है जो लघु चित्र स्कूल शिकार के दृश्य की चित्रकारी के लिए प्रख्यात किया गया है? तो वो आपका है कोटा लघु चित्र स्कूल, ठीक है, कोटा की यहाँ पर बात की गई है। और कोटा शैली की खोज किसने की थी? तो आप क्या बताएं, कर्नल जी, कर्नल क्या नाम है इनका, टी जी गेयर एंडरसन ने, मैंने आपको पढ़ाया भी है, ठीक है, एंडरसन ने, इन्होंने खोज की थी। किसकी खोज की थी इन्होंने? कोटा शैली की खोज की थी। Colonel T G Gear Anderson ने खोज की थी उन्नीस सौ बावन में कोटा शैली की।
आगे देखिए, पुस्तक है प्रिंसेस ऑफ शिवा, ये लिखी किसने है? ऑप्शन आपको दे रखे हैं कि E H Gombrich, R Collingwood, Stella Kramrisch, Rudolf Arnheim. यहाँ पर आप बताएंगे स्टेला क्रेमरिश, ठीक है, इन्होंने लिखी है प्रिंसेस ऑफ शिवा। शैल उत्कीर्ण रथ मंदिर का निर्माण किससे हुआ है? बलुआ पत्थर, ग्रेनाइट पत्थर, चूना पत्थर या संगमरमर से? तो आप बताएंगे शैल उत्कीर्ण रथ मंदिर का निर्माण जो है ग्रेनाइट पत्थर से हुआ। किससे हुआ है? ग्रेनाइट पत्थर से हुआ है। यहाँ देखिए, यामिनी राय प्रेरित हुए थे, ये किस चीज़ से प्रेरित हुए? लघु चित्रण शैली से, मधुबनी शैली से, कालीघाट चित्र शैली से, यूरोपीय चित्रकला से। कालीघाट चित्र शैली से प्रेरित हुए थे यामिनी राय। ओके, यहाँ तक आप सभी को क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर आप देखिएगा प्रश्न नंबर पचपन। पचपन में क्या लिखा हुआ है कि सोमनाथ होर किस रूप में जाने जाते हैं। अब आपको यहाँ पर विकल्प दे रखे हैं, विकल्प के अंतर्गत भी आपके बहुत से हैं, ठीक है, तो इन सबसे हमें देखना यहाँ पर है। तो देखिए, सोमनाथ होर जो है छापाकार भी हैं, कला समीक्षक और इतिहासकार भी हैं और चित्रकार भी हैं। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। छापाकार भी हैं, कला समीक्षक, इतिहासकार भी हैं और चित्रकार भी हैं। आगे यहाँ पर आपको बताया गया है कि हरिपुरा में आयोजित अखिल भारतीय कांग्रेस अधिवेशन का बैनर किसने चित्रित किया था? तो ये बैनर चित्र करने वाले कौन थे? नंदलाल बोस थे, रविंद्रनाथ टैगोर थे, विनोद बिहारी मुखर्जी, असित कुमार हलदार। ये थे आपके नंदलाल बोस। कौन थे? नंदलाल बोस थे। इसके बाद आगे देखिएगा, छापा चित्रण में सॉफ्ट ग्राउंड बनाने के लिए प्रयुक्त करते हैं वैसलीन का, जिंक पाउडर का, रेजिन का या बिटुमन पाउडर का। तो सॉफ्ट ग्राउंड बनाने के लिए हम लोग जो है रेजिन का, ठीक है, छापा चित्र में जो है रेजिन का प्रयोग होता है सॉफ्ट ग्राउंड बनाने के लिए, रेजिन। गर्भगृह की अवधारणा और डैश से संबंधित है। तो ये बौद्ध मंदिर, हिंदू मंदिर, गिरजाघर, चर्च या मस्जिद, तो ये संबंधित है हिंदू मंदिर से, ठीक है। गर्भगृह की अवधारणा जो है इसका संबंध किससे है? तो आप बता देंगे यहाँ पर हिंदू मंदिर से इसका संबंध है।
राज्यसभा में द्रौपदी नामक चित्र किस चित्रकार से संबंध है? नंदलाल बोस, अमृता शेरगिल, राजा रवि वर्मा, ए आर चुगतई। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा राजा रवि वर्मा। राज्यसभा में द्रौपदी नामक चित्र जो है ये राजा रवि वर्मा से संबंधित है। अगर बात की जाए तो राजा रवि वर्मा जो हैं इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो आप बताएंगे केरल में। ठीक है, जन्म की बात किया क्या बताएंगे आप लोग? केरल में। और इनके बारे में और भी एक चीज़ बहुत फेमस है, ठीक है, अगर बात की जाए सर्वप्रथम तैल रंगों का प्रयोग, सर्वप्रथम तैल रंगों का प्रयोग की अगर हम बात करें यहाँ पर तो आप क्या बताएंगे? तो आपको इन्हीं का नाम बताना है, ठीक है। सबसे पहले तैल रंगों का प्रयोग किसने किया था? राजा रवि वर्मा ने किया था। ठीक है, अब आप सभी को याद हो गया होगा। अब आगे देखते हैं। अगला आपका है यहाँ पर साठ नंबर है कि the transformation nature in art किसके द्वारा लिखित है? Asit Kumar Haldar, Herbert Read, Abanindranath Tagore, Anand Kumar Swami. तो आप क्या बताएंगे? आनंद कुमार स्वामी। आनंद कुमार स्वामी। इसके बाद आगे, किसी भी बोतल का रेखांकन करने के लिए इनमें से किस ज्यामितीय आकार का प्रयोग करते हैं? त्रिभुज, वृत्त, बेलन, वर्ग। तो बेलन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, बेलन। पुस्तक है अजंता म्यूरल्स, इसके लेखक पूछे गए हैं John Griffith, Mukul Chandra Dey, Ajit Ghosh, B N Goswami. तो आप बताएंगे अजीत घोष। क्या नाम बताएंगे आप लोग? अजीत घोष। सारनाथ स्थित लायन शीर्ष मतलब लायन कैपिटल किस माध्यम से निर्मित है? किस माध्यम से निर्मित है? चमकदार पत्थर, लोहा, जस्ता, फाइबर ग्लास। आप बताएंगे चमकदार पत्थर से संबंधित, ठीक है, चमकदार पत्थर। धौलावीरा एक पुरातात्विक स्थल डैश काल अवधि समय में संबंध रखता है। धौलावीरा एक पुरातात्विक स्थल है और किस काल से संबंधित है ये आपको बताना है। मौर्य काल, शुंग काल, सिंधु घाटी काल या गुप्त काल। तो ये तो पता होगा आपको, सिंधु घाटी काल से संबंधित है, ठीक है, धौलावीरा। खोज किसने की थी इसकी? एस आर बिष्ट ने की थी, ठीक है, एस आर बिष्ट ने इसकी खोज की थी।
हिंदू एवं बुद्ध के मिथक पुस्तक किसने लिखी थी? W C Archer, Herbert Read, Mulk Raj Anand, sister Nivedita ने। तो यहाँ पर आप बताएंगे सिस्टर निवेदिता ने लिखी थी, ठीक है। हिंदू एवं बौद्ध बुद्ध के मिथक पुस्तक किसने लिखी थी? सिस्टर निवेदिता ने। भारत के किस वर्तमान प्रांत में सांची का महास्तूप स्थित है? सांची का स्तूप कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है सांची का स्तूप, ठीक है। जिला कौन सा है? तो रायसेन जिला है, रायसेन जिले में। इसके बाद आगे देखिएगा, फ्रीज ऑफ लाइफ सीरीज के चित्रकार का नाम बताइए, क्या नाम है इनका? Ludwig Kirchner, Edvard Munch, Erich Heckel, Wassily Kandinsky. Correct answer आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एडवर्ड मुंक जो है ये फ्रीज ऑफ लाइफ सीरीज के चित्रकार हैं, एडवर्ड मुंक। इनके और भी कई चित्र प्रसिद्ध हैं, जैसे अगर बात करें द स्कीम, ठीक है, द स्कीम जो है ये भी है, और द स्प्रिंग है, द स्प्रिंग, इस तरीके से इनके और भी चित्र हैं। दाखिल दरवाज़ा कहाँ स्थित है? जयपुर, गौर, दिल्ली या आगरा में? आप बताएंगे गौर में है दाखिल दरवाज़ा। गौर कहाँ है? ये आपका है राजस्थान में। कहाँ पर आप बताएंगे? राजस्थान में आप बता देंगे, ठीक है। अगर बात करें अलाई दरवाज़ा का, अलाई दरवाज़ा तो ये कहाँ पर है? ये दिल्ली में है। और इसका निर्माण किसने करवाया था? इसका निर्माण जो है अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। आगे देखिए, इसके बाद इन्हें आपस में मिलाएं, इन्हें आपको मिलाना है, फिर आपको यहाँ बताना है कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। चलिए मिलाते हैं यहाँ पर हम लोग। इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका देखिएगा गुप्त काल है। तो गुप्त काल जो है ये कला का सुनहरा युग इसे कहते हैं। गुप्त काल को हम लोग क्या कहते हैं? कला का सुनहरा युग कहते हैं। शाहजहाँ काल की बात आए, शाहजहाँ काल को कहते हैं वास्तुकला का सुनहरा युग। शाहजहाँ के समय वास्तुकला, ठीक है, तो शाहजहाँ काल क्या है? वास्तुकला का सुनहरा युग। बीवी दोषी और इनका संबंध है वास्तुकार से, ठीक है, वास्तुकार, वास्तुकार। राम किंकर बैज कुत्ते के साथ महिला, ठीक है। तो ये इतना आपका यहाँ पर हो गया और आपको इतना पता होना चाहिए। आपका ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट होगा। यहाँ पर आप लोग देखिएगा क्या लिखा हुआ है कि लोथल और कालीबंगा दोनों, दोनों क्या हैं, कहाँ स्थित हैं? दोनों ये जो हैं देखिए गुजरात में स्थित हैं, प्राक मौर्यकालीन स्थल हैं और प्रसिद्ध प्राचीन पोर्ट है, हड़प्पाकालीन स्थल हैं। तो इनमें सबसे सटीक आपका ऑप्शन कौन होगा? ये दोनों हड़प्पाकालीन स्थल हैं, ठीक है। और बात करें लोथल की, लोथल कहाँ पर है? लोथल है गुजरात में। लोथल कहाँ पर स्थित है? लोथल है गुजरात में स्थित है, गुजरात के अहमदाबाद जिले में। और लोथल भोगवा नदी के तट पर है, ठीक है। लोथल कहाँ पर है? गुजरात में है, भोगवा नदी के तट पर है। और एस आर राव जो हैं इन्होंने इसकी खोज की थी। किसने की थी? एस आर राव ने। कालीबंगा की बात करें, ये कहाँ पर है? ये राजस्थान में है कालीबंगा, ठीक है। और इसकी खोज किसने की थी? ए घोष, मतलब अरविंद घोष ने, इन्होंने इसकी खोज की थी। किस नदी के किनारे है कालीबंगा? अगर बात करें हम लोग यहाँ पर, कालीबंगा घग्गर नदी के किनारे है, ठीक है। और इसकी खोज किसने की थी? खोज की बात करें वो तो बता चुके हम तुम्हें, अरविंद घोष ने इसकी खोज की थी। और जुते हुए खेत के साक्ष्य भी प्राप्त हुए कालीबंगन से, ठीक है। जुते हुए खेत के साक्ष्य कालीबंगन से प्राप्त हुए। यहाँ देखिएगा, इनमें से किस कलाकार ने प्रेम कहानी की थीम हीर रांझा पर काम किया था? शोभा सिंह ने काम किया था हीर रांझा पर काम, ठीक है, शोभा सिंह ने काम किया था। कौन सी प्रसिद्ध ऐतिहासिक मूर्ति माइकल एंजिलो द्वारा निर्मित की गई है? John Baptist, Hercules, Pieta, Laocoon. आप बताएंगे पिएटा। माइकल एंजिलो के द्वारा कौन सी मूर्ति जो है निर्मित की गई थी? क्या बताएंगे आप लोग? पिएटा। है कहाँ पर ये? वेटिकन सिटी के सेंट पीटर्स बेसिलिका में सुरक्षित है ये, ठीक है, वेटिकन सिटी में। आगे देखिए, लेटर प्रेस जो है किससे संबंधित है? लेटर प्रेस की बात की गई है तो यहाँ पर हम देखेंगे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं। क्या है? Hard times, cold times, negative plate, solid tone. तो लेटर प्रेस जो है इसके लिए आप बताएंगे हॉट टाइम से और सॉलिड टोन, इनसे संबंधित है, इसलिए यहाँ पर आपका ए ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा।
इसके बाद आगे देखेंगे, छापाकारों को उनके जन्म के काल क्रमानुसार व्यवस्थित करें। जन्म के काल के क्रम के अनुसार व्यवस्थित करना है तो आप यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, Rembrandt, Goya, James Ensor, Edward Hopper. अगर हम बात कर लें तो ये जो गोया हैं इनका जन्म हुआ था सत्रह सौ छियालीस में, ठीक है, इनका हुआ था सत्रह सौ छियालीस में इनका जन्म हुआ था। रेम्ब्रांट का छः सोलह सौ छः में हुआ था, सोलह सौ छः में इनका जन्म हुआ था। और इसके बाद में एडवर्ड हूपर जो है इनका जन्म हुआ था अठारह सौ बयासी में। और कौन बचे हैं? एंसोर, इनका हुआ था अठारह सौ साठ में। तो ये जन्म इनके हैं, ठीक है। सबसे विशालकाय शिला काट मंदिर भारत में किस जगह पर है? एलोरा में है। कहाँ पर है? एलोरा में स्थित है। आगे देखिएगा, हरिश्चंद्र को किसने चित्रित किया? प्रश्न आपका है, हरिश्चंद्र को किसने चित्रित किया है? अमृता शेरगिल, राजा रवि वर्मा, जैमिनी राय, अवनींद्र नाथ ठाकुर। यहाँ पर आप बताएंगे राजा रवि वर्मा ने हरिश्चंद्र को चित्रित किया है। किसने किया है? राजा रवि वर्मा। और ये प्रसिद्ध तैल चित्र है, ठीक है, कैसा है? ये प्रसिद्ध तैल चित्र है, तो आपको इसके बारे में भी नॉलेज होना चाहिए। ओके, आप लोग यहाँ तक हमारी बात को समझ गए होंगे। इसके बाद आगे देखिएगा, ठीक है, प्रश्न नंबर आपका है सेवेंटी सेवन। तो यहाँ पर आप लोग देखिएगा, सिंधु घाटी की मोहरें किन आकारों में मिलती हैं? गोलाकार, आयताकार, बेलनाकार, त्रिभुजाकार। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आयताकार, ठीक है। कैसे मिलती हैं? आयते आयताकार। वैसे मिलती तो और भी तरीके की हैं, लेकिन अगर मुख्य रूप से देखें तो कौन से मिलेंगे आपको? आयताकार, ठीक है। लिखा अगला है कि राजा अनिरुद्ध सिंह हीरा चित्रकारी इनमें से किस लघु चित्र स्कूल से संबंधित है? जोधपुर, कोटा, मेवाड़, बूंदी। तो आप बताएंगे बूंदी। राजा अनिरुद्ध सिंह हीरा चित्रकारी इनमें से किस लघु चित्र स्कूल से संबंधित है? क्या बताएंगे आप लोग यहाँ पर? बूंदी से संबंधित है, ठीक है, बूंदी। अगला है प्रसिद्ध शैल उत्कीर्ण त्रिमूर्ति ये कहाँ पर स्थित है, किस गुफा में स्थित है? तो इसके लिए गुफा कौन सी है? एलिफेंटा गुफा। गुफा का नाम क्या है? एलिफेंटा गुफा में स्थित है।
अजंता के किस गुफा मंदिर में प्रसिद्ध भित्ति चित्र बोधिसत्व पद्मपाणि चित्रित किया गया है? ठीक है, तो बोधिसत्व पद्मपाणि की बात की गई तो गुफा नंबर आपको बताना है। तो गुफा नंबर आप बताएंगे एक में, गुफा नंबर एक में। आगे देखिएगा, इसके बाद इन्हें सही कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें। तो सही काल में आपको व्यवस्थित करना है। तो पहले लोमस ऋषि, फिर भजाकाली, उसके बाद खड़गिरी। तो आपका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा। आगे देखिएगा, राजस्थानी लघु चित्र शैली की किशनगढ़ उपशैली के उत्कृष्ट चित्रों की खोज का श्रेय किसे आता है? मतलब किशनगढ़ शैली के जो उत्कृष्ट चित्र हैं इनकी खोज के बारे में यहाँ पर बात पूछा गया है। Anand Kentish Kumar Swamy, Kumar Sangram Singh, professor Eric Dickinson, colonel Tod. तो आप बताएंगे एरिक डिकिंसन। ठीक है, क्या बताएंगे? Eric Dickinson. आगे देखिए, कोणार्क का मंदिर किस भारतीय हिंदू देवता को समर्पित है? शिव, विष्णु, सूर्य, ब्रह्मा। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सूर्य। ठीक है, किसे है? सूर्य। और कोणार्क का सूर्य मंदिर जो है ये है कहाँ? तो ये उड़ीसा में है। कहाँ पर है? उड़ीसा में है ये। आगे देखिएगा, आधुनिक भारतीय चित्रकारों में कौन लोक कला से प्रभावित कलाकार है? लोक कला से प्रभावित कलाकार का नाम बताना है। नंदलाल बसु, यामिनी राय, कनु देसाई, मुकुल दे। आप बताएंगे यामिनी राय। नाम क्या बताएंगे आप? यामिनी राय। पश्चिमी चालुक्य कालीन मंदिर ये कहाँ पर है? राजरानी मंदिर भुवनेश्वर या कांचीपुरम तमिलनाडु या आईहोल पट्ट पट्टदकल या कैलाश मंदिर एलोरा। पश्चिमी चालुक्य कालीन मंदिर जो है कौन सा है और कहाँ पर है, इसकी बात की गई है। आई होल पट्टदकल ये है, ठीक है, मतलब आई होल है और ये पट्टदकल में स्थित है। तो यही आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। आगे देखिए, शैलकृत मंदिर श्रृंखला पांच पांड्य रथ ये कहाँ पर स्थित है? महाबलीपुरम, एलोरा, अजंता, कांचीपुरम। आप बताएंगे महाबलीपुरम में स्थित है। प्रसिद्ध समकालीन आधुनिक भारतीय मूर्ति शिल्प गणेश की रचना किसके द्वारा की गई है? डीपी राय चौधरी, यामिनी राय, अवनींद्रनाथ टैगोर या जानकी राम के द्वारा? आप बताएंगे जानकी राम के द्वारा की गई है। ठीक है, जानकी राम।
प्रश्न नंबर आपका अठासी है कि रंग क्या होता है? पोत का गुण, प्रकाश का गुण, रंग के गुण, प्रभाविता के गुण। तो रंग होता है प्रकाश का गुण। इसके बाद अगर हम बात करें प्राथमिक कलर कौन कौन से होते हैं, इनके बारे में बात करें प्राथमिक कलर, तो प्राथमिक में सिर्फ तीन आते हैं, ठीक है, लाल, हरा और नीला। कौन कौन से आते हैं? लाल, हरा और नीला। आगे देखिएगा, अजंता गुफाओं में गुफा संख्या में फाइटिंग बुल विषय पर एक चित्रकारी है। कौन सी गुफा है वो जिसमें फाइटिंग बुल के बारे में बताया गया है? तो आप बताएंगे गुफा संख्या एक है, गुफा संख्या एक में। अगला है परदास तकनीक का प्रयोग सर्वप्रथम किस चित्रण शैली में हुआ? परदास तकनीक, पर्दा तकनीक, मुगल चित्रकला शैली, पाल चित्रण शैली, अजंता चित्रण शैली या अवध चित्रण शैली। तो ये मुगल चित्र शैली में, ठीक है, मुगल चित्र शैली में। इसके बाद है ताजमहल का मुख्य वास्तुकार कौन था? उस्ताद अहमद लाहौरी, शेख जिलानी, मिरक मिर्जा घियात या अमजद खान। तो यहाँ पर आप बताएंगे उस्ताद अहमद लाहौरी, उस्ताद अहमद लाहौरी। एलिफेंटा एलिफेंटा गुफा मंदिर कहाँ स्थित है? ये है महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है, एलिफेंटा गुफा मंदिर महाराष्ट्र में है। अजंता गुफाओं की चित्रकारी में से किस चित्रकारी में हाथी भगवान बुद्ध का प्रतिरूपण करते हैं? चंद्रता जातक, पद्मपाणि, गंधर्व, यार विजय। तो इसके लिए आप बताएंगे चंद्रता जातक। हिंदी भवन में एक भित्ति चित्र मध्यकालीन संतों का जीवन इनमें से किसने बनवाया था, बनाया था? सतीश गुजराल ने, अपर्णा कौल ने, एम एफ हुसैन ने, विनोद बिहारी मुखर्जी ने। तो आप बताएंगे यहाँ पर विनोद बिहारी मुखर्जी, ठीक है, विनोद बिहारी मुखर्जी। आगे है कि डॉक्यूमेंट्री फिल्म है इनर आई के निर्देशक कौन थे? अपर्णा सेन, विमल राय, सतीश गुजराल, सत्यजीत रे। सत्यजीत रे कौन थे? सत्यजीत रे। राधिका को किसने चित्रित किया था? राधिका का चित्रण किसने किया था? J Swaminathan, Radhika Apte, Vilas Ray, M A R Chughtai. तो यहाँ पर आपका यही है, ठीक है, एम ए आर चुगताई ने। सेरीग्राफी शब्द निम्नलिखित में से किस प्रकार की छपाई के लिए प्रयुक्त होता है? सिल्क स्क्रीन, ठीक है, इसकी छपाई के लिए प्रयुक्त होता है सेरीग्राफी।
पद्म विभूषण से सम्मानित चित्रकार कौन है जिन्हें पद्म विभूषण मिला था? नंदलाल बसु हैं, ठीक है। कौन है? नंदलाल बसु हैं, उन्नीस सौ चौवन में। कब? उन्नीस सौ चौवन में। पाल चित्रकारी में इनमें से किसे आधार के रूप में इस्तेमाल किया गया? तो पाल चित्रकारी में किसे आधार के रूप में इस्तेमाल किया गया था? ताड़ का पत्ता। कौन था? ताड़ का पत्ता, जिसे कहते हैं राजताल। इसके बाद आगे देखिए, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली के प्रथम महानिदेशक कौन थे? Pupul Jayakar, doctor Grace Morley, Kapila Vatsyayan, C Shivaram Murthy. तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा doctor Grace Morley. Doctor Grace Morley. इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुई थी, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली की, ठीक है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज रंग नहीं है? कौन सा खनिज रंग नहीं है? हल्दी, गेरू, रामरज, हिरौंजी। तो हल्दी जो है ये खनिज रंग नहीं है। कंपनी स्कूल के चित्रकार सेवक राम का चित्रकारी का विषय क्या था? त्योहार और समारोह, ठीक है, त्योहार और समारोह इनका था। आगे है आपका दशावतार विष्णु के अवतरण का सही क्रम क्या है? विष्णु के क्रम का सही क्रम मतलब विष्णु के अवतरण का सही क्रम। तो आप यहाँ पर बताएंगे मत्स्य, कूर्म, वराह और नरसिंह। आगे देखिएगा, स्थापत्य कला से आप क्या समझते हैं? स्थापत्य कला से आप क्या समझते हैं? त्रिआयामी कला, रंगमंच कला, द्विआयामी द्विआयामी क्रिया कला और छापा कला। तो आप बताएंगे त्रिआयामी कला। पहाड़ी चित्रकला के सही युग्म को चुनिए। आपको सही जोड़े को चुनना यहाँ पर है। तो पहला सही है आपका कि मंडी शैली जो है नरोत्तम इस शाखा का मुख्य कलाकार था, मंडी शैली का। कौन था? नरोत्तम दास, ठीक है। मंडी शैली के और भी चित्रकार हैं, जैसे कपूरगिरी है, सजनू है, दौलत, मोहम्मद बख्श, मोहम्मदी, ये सभी हैं। महात्मा बुद्ध को भिक्षु के रूप में अजंता की किस गुफा में चित्रित किया गया है? तो इन्हें किया गया है सत्रहवीं गुफा में। किसमें किया गया है? सत्रहवीं गुफा में। एक सात नंबर है, इनमें से कौन एक प्रसिद्ध जंगलवादी चित्रकार है? जंगलवादी चित्रकार की बात की गई है तो आप क्या बताएंगे? मैटिस। थीम बलम या तीर्थंकर, ये किसका प्रतीक एक हाथी है? इनमें से कौन सा ऐसा जैन तीर्थंकर है जिसका प्रतीक क्या है? हाथी है। तो महावीर, जो कि चौबीसवें तीर्थंकर थे। चैतन्य का गृह त्याग चित्र किस चित्रकार ने बनाया? तो ये बनाया है क्षितीन्द्र नाथ मजूमदार ने बनाया है।
पुस्तक है किशनगढ़ पेंटिंग और इसके लेखक के बारे में आपसे पूछा गया है, कौन है? आप बताएंगे ए डिकिंसन जो हैं ये इसके लेखक हैं। शांति निकेतन के राम किंकर बैज किस रूप में जाने जाते हैं? तो ये जो राम किंकर बैज हैं ये मूर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं, तो मूर्तिकार आपका यहाँ पर बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सा कलाकार लोक कला के लिए प्रख्यात है? लोक कला के लिए है जैमिनी राय। किस संग्रहालय में रावण कैलाश पर्वत हिलाते चित्रकारी देखी जा सकती है? तो यहाँ पर आप बताएंगे राष्ट्रीय संग्रहालय कौन सा है? नई दिल्ली। ए के कुमार स्वामी ने क्यूरेटर के रूप में अपनी सेवाएं प्रदान की हैं, तो किस संग्रहालय में? ब्रिटिश संग्रहालय लंदन, ठीक है, ब्रिटिश संग्रहालय लंदन में। जिस विख्यात कला समीक्षक ने बंगाल शैली के चित्रों का प्रचार किया उसका नाम आपसे पूछा गया है, डॉक्टर आनंद कैंटिस कुमार स्वामी। आगे देखिए, भारतीय मूर्तिकला में शैलियों का सही कालानुक्रम अनुक्रम चुनिए। तो आप अनुक्रम सही चुनेंगे तो आप बताएंगे पहले मौर्य, फिर शुंग, फिर कुषाण, उसके बाद गुप्त। अब आगे आपको कथन दे रखा है कि कथन है कि तान का संबंध सघनता से है, कथन है कि बल मान का संबंध रंगत से है। अब इनके बारे में आपको डिस्कस करना है, बताना है। तो दोनों कथन सही है, ठीक है। तान का संबंध सघनता सघनता से है, ये भी सही है, और बल मतलब मान का संबंध रंगत से है। यूनिकॉर्न छवि हमें मिलती है, तो ये कहाँ पर मिलती है हमें? तो ये सिंधु घाटी की मोहरों से मिलती है यूनिकॉर्न छवि। फ्रेस्को विधि का प्रयोग किया जाता है किस रूप में? भित्ति चित्र में करते हैं फ्रेस्को विधि का प्रयोग। सिंधु घाटी से प्राप्त अलंकृत मदभांडों पर बने अलंकरण जो हैं ये किस आकार के थे? ज्यामितीय। बंगाल शैली के कलाकार कौन नहीं हैं? बाकी सभी हैं। तो आप बताएंगे रथिन मित्रा नहीं है, देखिए सुरेंद्र कर हैं, शैलेंद्र हैं, मुकुल दे, ये सभी हैं। भारतीय पौराणिक गाथाओं का मनोहरी अंकन नवीन युग के किस आधुनिक भारतीय चित्रकार ने किया? राजा रवि वर्मा ने। निम्नलिखित में से कौन से सादृश रंग हैं? तो कौन से रंग सादृश हैं? पीला नारंगी, पीला नारंगी। प्राथमिक कौन कौन से हैं? लाल, नीला, हरा प्राथमिक रंग है। राजस्थानी लघु चित्र शैली का उद्भव मतलब जन्म किस काल समय शताब्दी में हुआ था? तो किस शताब्दी में हुआ था? तो आप बताएंगे सोलहवीं शताब्दी में, ठीक है, सोलहवीं। और इसके बाद आपका लास्ट है कि बघेरा वधेरा आर्ट गैलरी जो है ये कहाँ स्थित है? आप बताएंगे दिल्ली में स्थित है। इस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पर 125 प्रश्न पूरे सॉल्व कर लिए हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपना स्कोर हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा।